बिहार में एक बर फिर से मौनसून आक्टिव हो गया है, नतीजन बारिश में भडोतरी हुई है 5 सितंबर को पटना में रुक रुक कर बरसाथ होती रही, रात के समय भी यही हाल रहा ऐसे में मौसम सुहाना हो गया, उमस वाली गर्मी से रहत मिली उत्तर पुर्वी जिलों में कई जगाहों पर भारी बारिश रिकॉर्ड की गई पटना सित मौसम विज्ञान केंदर के विज्ञानेक इसके पटेल ने बताया कि इस बार आक्टिव मौनसून का ज्यादा असर उत्तर बिहार के जिलों में देखने को मिलेगा आज यानी 6 सितंबर को भी उत्तरी बिहार के 14 जिलों में उसलाधर बारिश का पूर्वनुमान है वहीं 6 जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है विज्ञानेक इसके पटेल के अनुसार बंगाल की खाडी में लगतार कम दबाव का शीत्र बन रहा है लेकिन इसका बिहार पर कुछ खासा असर नहीं पड़ेगा मौनसून ट्रफ लाइन और मौसमी सिस्टम जहां मिलता है उसके आसपास मौसम ज्यादा आक्टिव हो जाता है हाल ही के दिनों में बंगाल की खाडी में एक के बाद एक मौसमी सिस्टम बने इसे मौनसून मध्य भारत से गुजरते हुए पस्चमी दिशा की ओर बढ़ गया यहां अच्छी बढ़ साथ हुई बंगाल की खाडी में मौसमी सिस्टम बने का सिलसिला अभी भी जारी है आज बंगाल की खाडी के उपर एक कम दबाव का शेत्र बन गया है उत्तर आंथर प्रदेश एवं दक्षनी उरिसक तटो पर 7 किलोमीटर उपर एक साइकलोनिक सर्कुलेशन फैला हुआ है यह आज उत्तर की ओर आगे बढ़ सकता है उधर मौनसूज रफ सूरत रहतक मंडाला से होते हुए बंगाल की खाड़ी पर बना कम दबाव का शेत्री के केंद्र से होकर गुजर रही है एक पूर्वी पश्चिम ट्रफ लाइन हर्याना से मनिपूर तक पूर्वी उत्तर प्रदेश बिहार से होकर गुजर रही है इन सभी मौसमी सिस्टम के एक साथ प्रभाव से आज राज्य के पूर्वी भाग में ज्यादतर हिस्सों पर मेगर्जन के साथ बढ़ साथ और कहीं कहीं भारी बारिश का पूर्वनुमान जारी किया है आज यानि 6 सितंबर को पस्चिन चमपारण, पूर्वी चमपारण, सीतामणी, शिभर, मधुबनी और गुपाल गंज में भारी बारिश होने की संभावना है जबकि मुजफ्करपूर, वैशाली, समस्थेपूर, गर्भंगा, सहरसा, मधेपुरा, पूर्निया, कटिहार, सुपॉल, औररिया और किशनगंज के कई स्थानों पर मध्यम से तेज बारिश होने का पूरवनुमान है बाकी सभी जिलों में हलकी से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है, मेघरजन और ठनका गिरने की संभावना पूरे बिहार में बनी हुई है लोकल एटीन के लिए पटना से सचिदानंद की रिपोर्ट